हाई गाईज वेल्कम टीवल्फबीचा माइनम इस यामार और मैं आपको पढ़ा रहा हूं प्रिपोजीशन इन इन के काफी सारे इस्तिमाल है जो आपको सीखनी है वन आप्टर इन अधर मैं हर एक सेंटेंस के अंदर एक इस्तिमाल सिखाने वाला हूं इनका बर इसका मतलब यह नहीं है कि सिर्फ इतना ही इस्तिमाल होता है कुछ और भी है लेकिन मेजर पॉइंट्स मैंने कवर किया है इसके सारे प्रैक्टिस कोश्चन मैंने अप्लिकेशन के अंदर डाले हैं ताकि आप यह पढ़ने के बाद इसके प्रैक्टिस भी कर सकें ताकि ऐ कर पाओ अपने day-to-day life में, शुरू करते हैं, मेरा laptop मेरे bag में है, मैं बताना चाहता हूँ कि laptop bag के अंदर है, तो मैं बोलूँगा, my laptop is in my bag, आप किसकी team में हो, यानि कि आप किसकी team का हिसा हो, whose team are you in, whose team are you in, मैं 2010 में graduate हुआ, अब मैं बताना चाहता हूँ कि जब कभी time की बात हो, साल की बात हो, महीनों की, रितों की और दिन के पहर की, उस समय भी हम in का इस्तमाल करते हैं, इसके लिए मैं लिखूँगा, I graduated in 2010, Guys, दिन के पहर के साथ कुछ exceptions भी होते हैं, वो मैं एक और वीडियो शूट करूँगा, जिसमें in, on, at, इन तीनों का इस्तमाल सिखाऊँगा, वहाँ पर आपको दिन के पहर के उपर जादा information मिलेगी, हम दिल्ली में रहते हैं, जब कभी हम बात करेंगे बड़े शहर की और देश की तो इस्तिमाल करेंगे इनका, हम दिल्ली में रहते हैं, We live in Delhi, वह या काम दस दिनों में कर सकता है, यानिके दस दिन के अंदल नप्टा देगा, खतम कर देगा, वह के लिए, He can do this work in 10 days, आप यहां पर विद्न भी लगा सकते हैं, एक ही बात है, वह आर्मी में है, जब हम बात करेंगे किसी डिपार्टमेंट के अंदर होने की सेवा के लिए, तो भी हम इस्तिमाल करेंगे इनका, वह आर्मी में है, He is in the army, वह प्यार में है, यानि के अनुभव कर रहा है प्यार को, जब बात करेंगे अनुभव की और अवस्ता की, तो भी हम इनका इस्तिमाल करते हैं, वह प्यार में है, He is in love, गाज यह तो था overview इनका, काफी हट तक मैंने cover कर दिया है कि कहां पर इस्तिमाल किया था इनका, बट इसका मतलब यह नहीं कि सिर्फ इतना ही इस्तिमाल है, प्रैक्टिस करने के लिए आपको बहुत सारे questions जिये गए हैं Android application के अंदर, जरूर डाउनलोड करें और जरूर प्रैक्टिस करें, हम इनका इस्तिमाल एक बर और सिखेंगे जहां हम compare करेंगे in, on और add को, तब तक के लिए यह lesson आपके लिए बहुत है, I hope यह lesson आपको पसंद आया, अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल पे और Android application को जरूर डाउनलोड करें ताकि आप्रैक्टिस कर पाएं, Thank you very much and have a great day.